पैसा आये तो मुसीवत ना आये तो मुसीवत इसलिए पैसे को समझना बहुत जरूरी है नमस्कार दोस्तों रीडर्स बुक शब में आपका फिर से स्वागत है राबर्ट टीकियो साकी कहते हैं कि वो और उनका दोस्त माईक बड़े हो चुके थे और माईक ने अपने डैडी का बहुत बड़ा सा कारोबार समाल लिया था और बहुत सक्सेस्फुल भी था और अब माईक अपने बेटे को ठीक वैसा है सिखा रहा था जैसे कि उसके डैड ने यानी राबर्ट टीकियो साकी के रिच डैड ने उन दोनों को सिखाया था राबर्ट टीकियो साकी कहते हैं कि जब वो 47 साल के हुए तब उन्होंने डिसाइड किया कि अब उन्हें रिटार हो जाना चाहिए रिटार्मेंट का ये मतलब नहीं होता है या आगे काम नहीं करना चाहते वगारा वगारा रिटार्मेंट का ये मतलब होता है कि अब आप इस लाइफ हो गये हैं कि आपका पैसा अब आपके लिए काम करें retirement का सही मतलब यही है कि आपने पूरी जिंदगी जो मेहनत करके जो strategy बना के सही जगह निवेश करके पैसा लगाया था अब आपकी वो age आ चुकी है कि अब उस पैसे को enjoy करें क्योंकि अब आपका पैसा अब आपके लिए काम करना शुरू कर चुका है कुछ लोग पूरे जिंदगी काम करते हैं रिटार नहीं हो पाते पूरे जिंदगी काम करना गलत नहीं है पर यह difference समझना बहुत जरूरी है कि पैसे की जरूरत की वज़ा से पूरी जिन्दगी काम कर रहे हैं उसका गुलाम बनके काम कर रहे हैं या फिर उसका मालक बनके अपने काम को इंजवाय करके पूरी जिन्दगी काम कर रहे हैं रिटार्मेंट को दूसरे सब्दों में चिंताओं से आजादी भी कह सकते हैं इसका मतलब यह है कि पैसा अगर सही तरीके से खर्च किया जाए पैसे को अगर सही तरीके से मैनेज किया जाए तो वो अपने याप बढ़ता रहता है यह ठीक एक पैन लगाने की तरह है क्या इसे सालों तो पानी देते हैं जब आप अपने बिजनेस में होते हैं अपनी जॉब में होते हैं और कभी भी इसमें कोताही नहीं करते हैं जब भी उस पैन के जरूरत होती है तब आप उसकी सेवा करते हैं और जब वो पेंड बड़ा हो जाता है जमीन की गहराईयों में उसकी जड़े पहुच जाती हैं फिर वो अपने आपको छाया और फल देता है और फिर आपको उसके लिए काम करने की जरूरत नहीं पड़ती पैसा भी कुछ-कुछ उस पेंड की तरह ही है अगर इस बात को एक दूसरे एक्जामपल से समझे तो हमें जैसा गोल बनाना है उसके लिए प्रिप्रेशन भी वैसी करनी पड़ेगी अगर बहुत उची बिल्डिंग बनानी है तो हमें उसकी नीव बहुत गहरी खोदनी पड़ेगी और अगर हमें छोटा सा घर बनाना है तो उसकी नीव छो पैसे को समालने के लिए उसे समझा कैसे जाए इसके लिए सबसे जरूरी बात है लेविल्टीज और एसेट्स के बीच फर्क को समझा जाए एसेट्स को खरीदा जाए और लेविल्टीज में पैसे न डाला जाए अच्छा है ये सुनने में बहुत ही आसान लगता है लेकिन सच यही है कि लेकिन यह आपको अमिर बनने में यह आपकी बहुत मदद करेगा लेकिन यह अगर इतना ही शिंपल है तो हर कोई इस बारे में सोचता क्यों नहीं लोग को लगता है कि उन्हें लैविल्टीज और एसेट्स के बीच फर्क पता है लैविल्टीज और एसेट्स लैविल्टीज वो है जहां से पैसा आपको कभी नहीं आएगा उल्टे आपको और पैसा डालते रहना पड़ेगा एसेट्स वो चीज है जो आपको पैसा देती रहेगी दिन पर दिन उसकी कीमत बढ़ती रहेगी वो आपको अमेर और अमेर बनाती रहेगी इसको अगर income और expense टर्म में समझे तो और आसान होगा simple सा मतलब है income है कि आपके पास कितना पैसा आया और expense है कि आपने कितना पैसा खर्च किया तो जब भी ऐसी confusion हो सही तरीका यह है कि balance sheet बनाए जिसमें assets और liabilities जरूर लिखे